रिजल्ट गाइस आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है इस स्ट्रेटजी के। scalping में आप लोग बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो।
अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to Tech Galleria. Guys, क्या आप लोग भी छोटे टाइम फ्रेम पर बड़ा प्रॉफिट बनाना चाहते हो? आई होप सो कि आप भी scalping के थ्रू बड़ा प्रॉफिट बनाना चाहते हो, लेकिन क्या आप लोगों के पास कोई स्ट्रेटजी है जो कि आप लोगों को बड़ा प्रॉफिट बनाने में हेल्प कर सके? तो अगर आप लोगों के पास कोई ऐसी स्ट्रेटजी नहीं है और आप लोग ऐसी स्ट्रेटजी को ढूंढ रहे हो जो कि आप लोगों को छोटे टाइम फ्रेम पर बड़ा प्रॉफिट दे, तो आप लोग बिल्कुल सही video पर हो, क्योंकि आज की video में मैं आप लोगों को scalping की एक ऐसी स्ट्रेटजी बताऊंगा जिससे आप लोग cryptocurrency में अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो, वो भी 1 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर। बहुत इजी स्ट्रेटजी है और video को तो गाइस मैं कहता हूँ कि अभी लाइक कर दें, अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि नेक्स्ट डेज में मैं आप लोगों के लिए एक सीरीज़ लेकर आने वाला हूँ टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। इसके साथ साथ मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, आप लोग उसे भी ज्वाइन कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करना आप लोग ना भूलिएगा, क्योंकि जो सीरीज़ मैं स्टार्ट करने वाला हूँ टेक्निकल एनालिसिस से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो गाइस, अभी जो स्ट्रेटजी की मैं बात कर रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोगों ने ईच एंड एवरीथिंग नोट कर लेनी है, कॉपी पेंसिल लेकर बैठ जाएं और अपने पास नोट कर लें जो indicators मैं यूज़ करूँगा इसके अंदर और जो उनकी सेटिंग्स होंगी और हमारी स्ट्रेटजी के जो रूल्स होंगे, ये सारी चीज़ें आप लोग अपने पास नोट कर लें। और I hope कि आप लोग इससे प्रॉफिट बनाओगे, लेकिन आप लोगों ने पहले इसको बैक टेस्ट करना है। अगर आप लोग इस video के ऊपर मुझे अच्छा रिस्पॉन्स देते हो, इसके ऊपर व्यूज़ अच्छे आते हैं, इसके ऊपर लाइक्स अच्छे आते हैं, लोगों के कमेंट्स अच्छे आते हैं, तो मैं नेक्स्ट फर्दर scalping के ऊपर और इसके साथ साथ इंट्राडे और स्विंग ट्रेडिंग के ऊपर भी वर्क करूँगा। सो गाइस, अभी मैं बढ़ता हूँ अपनी स्क्रीन के ऊपर और आप लोगों को बताता हूँ कि क्या हमारी स्ट्रेटजी है, कौन से indicators हम लोग यूज़ करेंगे इसके अंदर और कैसे हम लोग प्रॉफिट बनाएंगे। तो चलिए गाइस स्क्रीन के ऊपर चलते हैं।
तो गाइस अभी मैं अपनी स्क्रीन के ऊपर आ चुका हूं और जैसे कि मैंने आपको बताया है कि सबसे पहले हम लोगों ने टाइम फ्रेम सेलेक्ट करना है, क्योंकि ये scalping की स्ट्रेटजी है। तो यहाँ पर हम लोग अपना टाइम फ्रेम सेलेक्ट करेंगे और scalping आप लोगों को पता है कि 5 मिनट पे 1 मिनट पे इजीली हो जाती है, क्योंकि scalping के लिए हम लोग छोटा टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं। तो इस स्ट्रेटजी में हम लोग 1 मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे और आप लोग चेक कर सकते हो कि मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पर 1 मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है, ठीक है। तो अभी मैं बैक चला जाता हूँ और फर्दर जो हमारी स्ट्रेटजी की रिक्वायरमेंट्स है उसको यहाँ पर पुट करते हैं। लेकिन इससे पहले गाइज आप लोगों को बताता चलूँ कि आप लोगों ने कौन सा पेयर उठाना है इस स्ट्रेटजी को अप्लाई करने के लिए। तो गाइज पेयर आप लोगों ने वो उठाना है जिसके अंदर मोमेंटम अच्छा हो, चाहे बीटीसी है। अब मैंने यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो कि बीटीसी ओवर यूएसडीटी का पेयर उठाया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप लोग पेयर उठाओगे जिसके अंदर अच्छा वॉल्यूम है, अच्छा मोमेंटम है, क्योंकि गाइस वॉल्यूम ज़्यादा होगा, वॉल्यूम अच्छा होगा तो मोमेंटम प्राइस एक्शन भी अच्छा होगा। और अगर वॉल्यूम अच्छा नहीं है तो प्राइस एक्शन भी अच्छा नहीं होगा, मार्केट में मूवमेंट भी अच्छा नहीं होगा, फिर आपके ट्रेड करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सो पेयर सिलेक्शन आप लोगों ने वॉल्यूम देख के करनी है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने 1 मिनट का टाइम फ्रेम लगा दिया। अब हम यहाँ पर प्लेस करेंगे दो indicators. मैं बात घुमा फिरा कर नहीं करूँगा, दो indicators यहाँ पर प्लेस करेंगे, सिंपल से इंडिकेटर है और कुछ सेटिंग्स करेंगे, उसके बाद हम लोग अपनी स्ट्रेटजी यहाँ पर अप्लाई करेंगे, ठीक है। आप लोगों ने इसको बैक टेस्ट लाजमी कर लेना है। सो यहाँ पर सिंपली इंडिकेटर अप्लाई करने के लिए मैं सिंपली एफ एक्स में जाऊँगा और यहाँ पर मैं, अ, टैप अगर करूँ तो इंडिकेटर सेक्शन मेरे पास अभी ओपन हो चुका है। सिंपली यहाँ पर आप लोगों ने जो फर्स्ट इंडिकेटर पुट करना है वो है मैकडी, लेकिन मैकडी आप लोगों ने कस्टम इंडिकेटर पुट करना है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो MACD custom indicator multiple time frame, Chris Moody इसके फाउंडर हैं और 62,001 इसके यूजर्स हैं इस इंडिकेटर के। सो यहाँ पर आप लोगों ने इस इंडिकेटर के ऊपर सिंगल टैप करना है और टैप करने के बाद ये इंडिकेटर आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर कुछ इस तरह से अपीयरेंस देगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो इसके अंदर मल्टीपल कलर्स हैं इस मैकडी के अंदर और हिस्टोग्राम है और उसके साथ साथ हमें मूविंग एवरेज एक रिबन देखने को मिल रहा है, ठीक है। फर्दर अगर हम अपना दूसरा इंडिकेटर प्लॉट करें तो वो बहुत ही सिंपल इंडिकेटर है, बहुत ही, अ, वेल नोन इंडिकेटर है, बहुत फेमस इंडिकेटर है। लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक बात बताता चलूँ कि जो मैकडी इंडिकेटर हम लोगों ने यहाँ पर प्लॉट किया है इसके अंदर हम लोग कोई चेंजिंग नहीं करने वाले, फाइन, कोई चेंजिंग हम लोग इसके अंदर नहीं करेंगे। अब हम लोग अपना फर्दर जो नेक्स्ट इंडिकेटर है उसे यहाँ पर प्लेस करते हैं जिसका नाम है मूविंग एवरेज। अगेन एफएक्स में जाएंगे और यहाँ पर आप लोगों ने एस एम ए टाइप कर लेना है, सिंपल मूविंग एवरेज। तो थोड़ा सा मैं स्क्रॉल करूँ, यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं मूविंग एवरेज सिंपल, इसके ऊपर आप लोगों ने सिंगल टैप कर देना है। अब टैप करने के बाद गाइस ये इंडिकेटर हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयरेंस दे रहा है, ठीक है। मूविंग एवरेज के अंदर आप लोग सेटिंग्स करोगे, इसकी थोड़ी सी सिंपल सी सेटिंग है, आप लोगों ने जस्ट सेटिंग में आना है और यहाँ पर जो इसकी लेंथ दे रखी है उसको आप लोगों ने 200 में कन्वर्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने 200 कर दिया है और सिंपली इसको मैं ओके कर दूंगा। तो आप लोग चेक कर सकते हो कि इसने जो अपना पोजीशन है, अपनी लोकेशन जो है चार्ट के अंदर इस मूविंग एवरेज ने चेंज कर दी है। पहले ये कैंडल्स के बिल्कुल करीब थी, जैसे ही मैंने 200 मूविंग एवरेज की एक इनपुट दी है तो ये मूविंग एवरेज जो ब्लू कलर की लाइन है आप लोग चेक कर सकते हो कि मार्केट से काफ़ी ज़्यादा दूर चली गई है। फाइन, अब ये हमारी गाइज रिक्वायरमेंट्स जो थी वो कंप्लीट हो चुकी हैं, दोनों indicators हमारे पास मौजूद हैं, 1 मिनट का टाइम फ्रेम है और ईच एंड एवरीथिंग आप लोगों के सामने है, ठीक है। अभी मैं स्ट्रेटजी आप लोगों को समझाऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बात बताता चलूँ कि आप लोगों ने इस स्ट्रेटजी को न्यूट्रल मार्केट में कभी भी ट्राई नहीं करना, क्योंकि न्यूट्रल मार्केट में कोई स्ट्रेटजी वर्क नहीं करती और ये बात मैं अपनी हर video में आप लोगों को बताता हूँ। सो गाइज यहाँ पर अगर हम फर्दर मूव करें, करंट मार्केट में देखें तो मार्केट अभी बेयरिश है। अब ये हमें कैसे पता चलेगा कि मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है? तो गाइज मार्केट अगर इस ब्लू लाइन मतलब 200 मूविंग एवरेज के नीचे मूव कर रही है, इसका मतलब मार्केट बेयरिश है। और अगर मार्केट इस 200 मूविंग एवरेज के ऊपर मूव कर रही है, इसका मतलब है कि मार्केट पॉजिटिव है, मार्केट बुलिश है, ऊपर की तरफ जा रही है। I hope कि आप लोगों को यहाँ तक समझ आ चुका होगा।
अब मार्केट जब गाइज बेयरिश हो, मार्केट में बेयरिश ट्रेंड हो, जैसे कि थोड़ा सा यहाँ पर अगर हम लोग आ जाएं तो यहाँ पे हमारा एक ट्रेंड जो हम लोग चेक कर रहे हैं चेंज हुआ है और यहाँ से मार्केट बेयरिश है। तो गाइज इस तरह के मौके पर हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों ने जस्ट सेल की एंट्री लेनी है, हम लोग बाय नहीं करेंगे। लेकिन जब मार्केट इस मूविंग एवरेज को क्रॉस करके ऊपर आ जाए तब हम सिर्फ बाय की एंट्री लेंगे, मार्केट के अंदर सेल की एंट्री नहीं लेंगे। तो चलिए गाइज अभी मैं आप लोगों को बताता हूं कि बाय आप लोगों ने कैसे करना है, then cell के बारे में हम बात करेंगे और फर्दर आप लोगों ने इसको बैक टेस्ट करना है। तो चलिए बाय की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो गाइज ये स्पॉट आप लोग चेक करें, यहाँ पर एम ए सी डी के अंदर हमें एक स्पॉट देखने को मिला है ग्रीन कलर का, यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो। अब मूविंग एवरेज एम ए सी डी के अंदर जो बन रही हैं इसके अंदर हमें मल्टीपल कलर्स देखने को मिल रहे हैं, लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें तो थोड़ा सा क्लियर है। तो इस जगह पे गाइज आप लोग चेक कर सकते हो कि एक येलो कलर की लाइन है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जो है वो एक ग्रीन कलर की यहाँ पर आप लोग लाइन चेक कर सकते हो एंड यहाँ पर नेक्स्ट जो है वो रेड कलर की लाइन है। अब इस सब का क्या फंडा है गाइस, जब मूविंग एवरेज में जो मो-, एम ए सी डी का मूविंग एवरेज है, यहाँ पर जब ये ग्रीन कलर की लाइन ऊपर से नीचे की तरफ इस येलो कलर की लाइन को क्रॉस करेगी तो लाइन जो हमारी ग्रीन है वो रेड कलर में कन्वर्ट हो जाएगी और ये हमें एक सिग्नल देगी कि मार्केट नीचे की तरफ गिरने वाली है, ठीक है। सेम इसी तरह यहाँ पर अगर आप लोग चेक करें तो ये मूविंग एवरेज की जो हमारी लाइन है रेड कलर की, इसने यहाँ पे आके जब क्रॉस ओवर किया है तो अपना कलर ग्रीन कलर में चेंज कर दिया है, which means कि मार्केट ऊपर की तरफ जाने वाली है सिंपल। अब हम लोगों ने क्या करना है, हम लोगों ने ये चीज़ देखनी है कि क्या मार्केट, ये मैं लॉन्ग की बात कर रहा हूँ, लॉन्ग की जब आप लोगों ने बाय करना है, हम लोगों ने ये देखना है कि मार्केट मूविंग एवरेज के ऊपर मूव कर रही है। अगर तो मूविंग एवरेज के ऊपर मूव कर रही है, जैसे कि यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो कि मार्केट मूविंग एवरेज के ऊपर है, ठीक है, तो हम लोग नीचे वेट करेंगे कि एक क्रॉसओवर हमें मिले, इस तरह का एक स्पॉट मिले जहाँ पर जो हमारा क्रॉसओवर हो और क्रॉसओवर में हमारी जो लाइन है मूविंग एवरेज की वो अपना कलर रेड कलर से ग्रीन में कन्वर्ट कर दे। तो यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो कि इस स्पॉट पे हमारी जो मूविंग एवरेज है उसका कलर चेंज हो चुका है और यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो मार्केट में कैंडल्स जो हैं वो भी, अ, मूविंग एवरेज के ऊपर मूव कर रही हैं। तो गाइज़ ये हमारे दो सिग्नल जब हमें मिले देखने को तो हम लोगों ने वहाँ पर बाय की एंट्री ले लेनी है और यहाँ पर जब हम बाय की एंट्री लेंगे तो हमारा स्टॉप लॉस जो है वो मूविंग एवरेज की लाइन से थोड़ा सा नीचे रहेगा। अब मान लो कि आप लोगों का स्टॉप लॉस इस जगह पे है, ठीक है। और रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो की बात की जाए तो वहाँ पर हम लोग अपना रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो जो है वो वन रेशो टू सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। वन रेशो टू के हिसाब से हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो रहेगा एंड रिजल्ट गाइज आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है इस स्ट्रेटेजी के। scalping में आप लोग बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो। तो गाइज अभी मैं सेल की तरफ बढ़ता हूँ, सेलिंग की बात करता हूँ कि सेल आप लोगों ने कैसे करना है। तो गाइज सेलिंग बिल्कुल ऑपोजिट है, मार्केट हमारी जो है वो इस ब्लू कलर की लाइन के नीचे मूव करनी चाहिए, कोई ब्रेकआउट पीछे आया हो और मार्केट इस लाइन के नीचे मूव कर रही हो तब हम लोग जस्ट सेल करेंगे। 200 मूविंग एवरेज के नीचे अगर मार्केट मूव कर रही है तो हम लोग जस्ट सेल की एंट्री लेंगे। और यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो कि मार्केट में इस जगह पे ब्रेकआउट आया है, एक ब्रेकआउट यहाँ पे आया है और यहाँ पर हमारी जो है वो कंफर्मेशन हो गई है कि ये जो ब्रेकआउट मार्केट के अंदर आया है वो रियल है। और नीचे अगर हम इस स्पॉट के ऊपर देखें तो ये रेड कलर का एक स्पॉट हमें देखने को मिला है और यहाँ पर नीचे जो मैकडी के अंदर मूविंग एवरेज है इसने अपना कलर रेड कलर में कन्वर्ट कर दिया है, जो कि हमारे लिए एक सिग्नल है कि मार्केट नीचे की तरफ जाने वाली है। मीन्स कि यहाँ पर हमारी दोनों कंफर्मेशन हमें मिल गई हैं। मार्केट भी 200 मूविंग एवरेज के नीचे मूव कर रही है, यहाँ पर हमें एक स्पॉट भी मिल गया है, तो यहाँ पर हम लोग एंट्री ले सकते हैं सेल की और रिजल्ट आप लोगों के सामने है, ठीक है। फर्दर अगर मूव करें, लेकिन हम लोगों ने वन रेशो टू के हिसाब से रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो रखना है अपना। और स्टॉप लॉस की बात की जाए तो सेम मूविंग एवरेज के थोड़ा सा ऊपर आप लोग अपना स्टॉप लॉस रख सकते हो। तो I hope कि आप लोगों को सेलिंग की भी समझ आ चुकी होगी। अब ज़रा मैं आप लोगों को इस साइड पर लेकर आऊँ तो यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो कि हमें एक सेल का सिग्नल यहाँ पर देखने को मिला है, एक स्पॉट मिला है, लेकिन हम लोग इसके ऊपर ट्रेड नहीं करेंगे because market जो है वो इस लाइन के ऊपर मूव कर रही है, ठीक है। इसलिए हम सेलिंग से अवॉइड करेंगे, हम जस्ट बाय की ट्रेड्स उठाएंगे। और इसी तरह अगर आप लोग, अ, अ, मार्केट अगर नीचे है मूविंग एवरेज से और आप लोगों को बाय का सिग्नल मिल रहा है तो वहाँ पर आप लोग बाइंग नहीं करोगे। I hope कि आप लोगों को ये स्ट्रेटजी समझ आ चुकी होगी। ईच एंड एवरीथिंग आप लोगों के सामने मैंने क्लियर कर दिया है। फिर भी कोई डाउट है आप लोगों को तो मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं आप लोग। तो गाइज वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो अभी मेरे चैनल Tech Galleria को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक ईजिली पहुंच जाया करे। मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।